हलो दोस्तों आप सब कस्वागत है अपने चैनल डूर में यहाँ पे CSIR की तरफ से कुछ पोस्ट निकली है उसके बारे मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से तो दोस्तों यह एड़टिस्मेंट नमबर है उनिस मार्च वुशु को अफ़िस मार्च को अव्जित किया जा रहा है तो दोस्तों यहाँ पे काफी कोड है मिनस नमबर au पोस्ट हैं तो यहाँ पे Lego90 मॉर्च दो दिन यहाँ पर 25 नहीं पर आगा सानी पोस्टों को बताऊंगा जिसमें आपका फामेंट की मांग 168 इसमें दोस्तों आपका मांगा जा रहा है Master's Degree in Environmental Science होना चाहिए या फिर Analytical Chemistry होना चाहिए या फिर M-Pharma होना चाहिए in Pharmacology, Pharmacetics या फिर Bachelor's Degree होनी चाहिए in Engineering and Technology, Environmental Science, Analytical Chemistry Former Recognized University or Equalent इसमें दोस्तों जो आपका प्रोजेट है वो है दोस्तों Collection of Fruits, Vegetables and Cereals Pesticide Residue Analysis Toxicovenetics Study के उपर और इसमें जो आपको Emolvents मिलेंगे, वो मिलेगा 25,000 प्लस HR और अपर ही जो इसमें रखी गई है वो है 35 years और जो आपके प्रोजेट का नाम होगा दोस्तों वो है Monitoring of Pesticides Residues at National Level फिर दोस्तों इस पर जो नेक्स्ट वेकिंसी है अपने Pharmacy Candidates के लिए क्योंके दोस्तों इसको मैंने भी अभी देखा नहीं है मैं भी आपकी तरह यहां पर इसको लाइव देख रहा हूँ इसलिए यहां पर सर्च करने में तोड़ा मुश्किल हो रही है तो यहां पर दोस्तों साथ के बात है आपका 15 नंबर पोजेट एसोशेयर टू इसमें दोस्तों आपका Master's Degree in Chemical और Pharmaceutical Science और Bachelor's Degree in Engineering and Technology Chemical और Pharmaceutical Science फ्रम एर रिकुनाइज उनिवेस्टी और एकुलेंट और उसके साथ-साथ यहां पर 2 years का experience भी होना चाहिए इसमें दोस्तों मेंली है आपका अनलिसिस ऑफ पेस्टिसाइड इन बालोचिकल मैट्रिसेज उसिंग गैस और लिकुड क्रोमेटोग्राफी हाइफनेटेड मास स्पेक्ट्रोमेट्री और इसमें जो आपको इमोल्वेंट्स मिल रहे है वह है 28,000 प्लस HR है अब अरे जो लिमीर दोस्तों यहाँ पर 35 येर्स है और जो टाइटल है आपके प्रोजेक्ट का वह स्टेडी टू एक्सेस दी एक्सपोजर और हेल्थ एफेक्ट्स ओफ पेस्टिसाइड फिर दोस्तों यहाँ पर Microbiology वालों के लिए, Biotechnology वालों के लिए, Biochemistry वालों के लिए काफी वेकेंसी हैं तो अगर आपके दोस्त वगेरे ने ये सारी डिग्रियां की हैं तो आप उनको ये चीज दिखा सकते हो तो क्या पता हूं उनके भी ये चीज काम आ जाया है फिर दोस्तों यहाँ पर आपका Project Associate 2 इसमें आपका मांगा जा रहा है Pharmaceutical Science from a Recognized University or Recurrent और Two Years Experience with Research and Development in Science तो दोस्तों इसको भी आप भर सकते हो यहाँ पर भी Emoluments दिए जा रहे है 28,000 प्लस है चाहरे है और जो आप पर इस लिमिट है सेम है 35 years और यहाँ पर जो आपका टाइटल है वह है development of native and recombinant bacteriophage based nanoprops या biocontrol formulations for detection and protection against foodborne pathogens as an alternative technology for food preservation and food safety फिर दोस्तों यहाँ पर एक और है आपके लिए project associate 1 और इस पर आपका master's degree in analytical chemistry है या फिर आपने m pharma किया है pharmacology, pharmaceutics, pharma chemistry में या फिर आपने bachelor's degree लिए है in engineering and technology analytical chemistry from a recognized university or equivalent तो आप इस form को भर सकते हैं यहाँ पर आपको 25,000 प्लस है चारे दिया जाएगा जो अपर एज लिमित रखी गई है 35 years रखी गई है और जो टाइटल है अफ का project का वह है real-time portable electrochemical sensor array for simultaneous detection of antibodies and pesticides age limit is relaxable up to 5 years in the case of applicants belonging to SC, ST, PH and women applicants whereas 3 years in case of OBC तो दोस्तों जो लोग SC, ST, PH category से बिलोंग करते हैं या फिर women applicants जो है उनके लिए upper age में 5 years का relaxation है mode of selection तो selection is to be done on the basis of online interview through MS team तो यहां पर दोस्तों जो mode of selection है यहां पर written examination नहीं है बलकि आपका online interview है और वो online interview 19th को होगा या फिर आपका उपर भी दिया हुआ था दोस्तों 19 या 25 को आपका 24 को होना है तो दो date दी गई है यह आपको इंशिमेट कर दिया जाएगा आपके email के थुरू तो वहां पर आपको बता दिया जाएगा कि किस दिन आपका interview होना है तो किवल interview होगा उसके basis पर ही आपका वहा साइट है इसको डाउन कर दीजे यह www.itrindia.org और application आपका 5 मार्च से शुरू हो चुका है 11 a.m. और जो इसकी last rate है दोस्तों 11 मार्च 2021 अप टू 5 पीम है तो ध्यान रखिए दोस्तों यह कल तक ही यह form भरे जाएंगे तो इसको आप जल्दी से भर दीजेगा अगर आप इल कई कल 11 है और अप टू 5 पीम तक ही यह आपका online application भरना है फिर दोसे scanned copy of following document shall be attached in the online application scan copy of original documents तो आपको यहाँ पे scanned copy जो original documents की है वो upload करनी है जब आप form भरेंगे इसमें आपका educational qualification की जितने भी है उनको scan करना है एज के लिए आप 10 certificate लगा सकते हो category certificate भी आपको लगाना है अगर आप वहाँ पे SC, ST, OBC या PWD candidates हैं फिर दोसों आपको experience certificate भी लगाना है अगर मांगा गया है वहाँ पे तो list of publication patents if any अगर आपके आपने जो भी research paper वहाँ पे publish किये हैं उनका भी scanned copy upload करना पड़ेगा साथे साथ अगर कोई patent है आपके नाम पे तो उसका भी प्रमाण वहाँ पे आपको upload करना पड़ेगा through scan फिर दोस्तों आपके detailed bio data means resume भी वहाँ पे upload करना है तो ध्यान रखेगा यह सारी चीज़े आपको scan करके वहाँ पे upload करना है उनकी website पे कंडिया शॉटलिस्टेट बाइद इस क्रीणिंग कमिटी विल बी इनवाटेट पर ओं-लाइं इंटर्वी तुरू MS team on 19 March and 24 March from 9 a.m. onwards जो लोग वहाँ पे select होंगे shortlist किये जाएंगे after screening committee जो वहाँ पे select करेंगे students को तो आप interview होगा 19 March को 24 March को 9 बचे से start हो जाएगा interview, interview में continue on depending upon the number of candidates appeared तो दोस्तों वहाँ पे जितने candidates होंगे तो उसके हिसाब से वहाँ पे interview स्टार्ट होगा date of interview will be intimated to the candidates through email तो जो आप email वहाँ पे दोस्तों भरेंगे बहुत ध्यान से application form में भरिएगा क्योंकि आपके email पे ही आपको intimate होगा कि date of interview क्या है 19 March भी रह सकती है तो 24 March भी रह सकती है यह से ध्यान करके अपना mobile number और जो आपका email ID है वो active email ID और active mobile number ही बरिएगा क्योंकि उसमें आपका जो admit card वगेरा जो भी चीजे हैं जो भी information है वो वहीं पे होगा और अगर आप email ID active नहीं दोगे दोस्तों तो फिर वहाँ पे कोई जिम्मेदारी संस्था की नहीं बनती है पैनल ओफ प्रोजेक्ट स्टाफ में भी प्रिपेर फूचर रिक्वार्मेंट्स टू इफ एनी और फॉर अपकमिंग प्रोजेक्ट्स तो दोस्तों यह एक खास लाइन है जहां पे इंटर्वी हो रहा है मानों वहां पे 10 कंडिएड्स चाहिए लेकिन वहां पे ज्याद है बच्चे भी वहां पे आ गए हैं जो अच्छे हैं जिनकी requirement है तो दोस्तों वहाँ पे आपका नाम वो लोग रख लेंगे और जैसे ही कोई वहाँ पे project आता है तो वो लोग आपको फिर से call करेंगे इसलिए मैं बार-बार कहा रहा हूं दोस्तों कि आपको mobile number और email id जो active है जिस पे आप काम करते हो तो वही वहाँ पे डालिएग engagement will be initially for a period of one year and may be extended or curtail depending upon the project requirement and desired level performance और conduct of the incumbent as the case may be दोस्तों जिए project है आपको engage किया जाएगा for a period of one year और वहाँ पे इसको वो घटा भी सकते हैं period को और बढ़ा भी सकते हैं depending upon the project requirement तो project जो जिस पे आप काम करोगे उसकी requirement के अधार पे जब तो प्रोजेट चलेगा उस आधार पे वह आपको वहाँ पे रखेंगे तो initially उन्होंने बोल दिया है कि एक साल के लिए लेकिन यह period बढ़ भी सकता है और घटने चांसे काफी कम रहते हैं लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि घट भी सकता है tenure of project staff shall be co-terminus with the project महींस कि आपका जो project जब तक चलेगा तब तक आपका वहाँ पे आप रहो गया as a project staff और जैसे यह project खतम हो जाएगा तो आप वहाँ पे उसके साथ ही वहाँ पे terminus हो जाओगे means terminate हो जाओगे however under no circumstances the tenure would be allowed to exceed five years duration जो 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 यहाँ पी project है यह काफी time तक भी चलता है लेकिन यह पर साफ कह दिया गया है कि किसी भी condition में project पांस साल से ज्यादा नहीं चलेगा कहने मुलब आप पांस साल तक उसी project में काम नहीं कर सकते हैं the performance of the project staff would be reviewed periodically so that one not found up to the mark could be terminated तो आप जिस पे प्रोजेट कर रहे हो तो दोस्तों आपके project का वहाँ पी evaluation भी होता रहेगा और उसी क आधार पर यह होगा कि आपको extend करना है project कि नहीं करना अगर वहाँ पर ऐसा लगएगा कि आप project पर काम नहीं कर रहे हो तो वहाँ पर वो project खतम भी किया जा सकता है all these positions are temporary and therefore will not confer any right on the incumbent to any claim implicit or explicit on any post in CSIR, IITR या CSIR तो यह सारी temporary positions हैं और कभी आप इसमें claim नहीं कर सकते हो जैसे बहुत से बच्चे कहते हैं कि हम इतने साल ते project पर work कर रहे हैं हमें इस organization को या agency को वहाँ पर absorb करना पड़ेगा या हमें permanent बनाना पड़ेगा तो यहां पर साफ लिखा है कि ऐसा कुछ नहीं आप वहाँ पर claim नहीं कर सकते हो on completion of the tenure in one project in case one wants to apply for engagement in another project he she will have to go through the process of selection by submitting a fresh application under the new project तो दोस्तों अगर मानलों आप वहाँ पर किसी एक project पर काम कर रहे हो और अब आप दूसरे project में भी काम करना चाहते हो तो वहाँ पर आपको fresh application डालनी पड़ेगी engagement of the project staff under the new project would be made only after the submission of resignation and no demand certificate in the previous project तो आप दूसरे में करना चाहते हो तो आपको पहला वाला वहाँ पर resign करना पड़ेगा तो वहाँ पर after resignation or no demand certificate आप वहाँ पर join कर सकते हो wherever possible accommodation will be provided to project staff if accommodation is not possible HRF will be paid as per rules if accommodation is provided the license fee would be deducted as per CSIR rules तो दुस्तों वहाँ पर accommodation आपको avail किया जाएगा maximum को avail करा देया जाता है लेकिन by chance अगर आपको avail नहीं करा जा रहा तो वहाँ पे आपको house rent allowance आपको वहाँ पे paid होगा salary के साथ the project staff shall be permitted to avail leave and dispensary facility as per rules तो आप वहाँ पे project staff जो है as a project staff तो आपको वहाँ पे अगर छुटी वगरा चाहिए तो दोस्तों वहाँ पे उनके rules के आधार पर यह आपको चलना होगा institute provides canteen facility as is being provided for regular staff members on payment of suitable charges तो वहाँ पे institute जो है वो canteen facilities भी provide करती है लेकिन वहाँ पे आपको उसका charges पे करना होगा experience where required will be counted from acquiring minimum educational qualification तो experience जहां पर required होगा तो वो लोग count करेंगे recording minimum educational qualification के final semester results आवेटे candidates will not be allowed to appear for interview तो दोस्तों जहां पे अगर आप final year में और आपका भी result नहीं आया है तो दोस्तों यह आप application नहीं भर सकते हैं साफ तोर पर लिखा है कि जिनका result आवेटेड है वो यहाँ पर apply नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर apply मत करिएगा अगर आपका result आ चुका है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं TADA will not be paid for reporting to duty तो दोस्तों duty में रिपोल्ट करने के लिए आपको traveling allowance वगरा नहीं अवेल किया जाएगा आपको खुद पैसे लगा के जाने होंगे एज relaxation will be admissible to five years in the case of candidates belonging to SC, ST, OBC, Fisically Handicared, Visually Handicared and Female Applicants तो दोस्तों मैं आपको पहले बताया है कि five years के relaxation यहाँ पर दिया जाएगा जो different categories से है date for determining age qualification and experience shall be last date of online application तो आपको age count करने के लिए जो last date of application दी जा रही है तो उससे आपको count करना होगा अपनी age engagement and these projects will not confer any right implicit or explicit on the candidate for consideration for regularization against any CSIR या डबलाइटी यार पोस्त तो दोस्तों यहाँ पे जैसे मैं आपको बताया पर्मिनेंट के लिए यहाँ पर कोई भी दाविदारी नहीं रख सकते हैं number of positions में very depending on the project requirement तो project requirement के आधार पे यहाँ पे जो vacancies दिखाए गई हैं वहाँ पर बढ़ सकती हैं और घड़ भी सकती हैं तो दोस्तों यह है अगर आप इसमें eligible हो तो मेरा ही कहना है दोस्तों कि इस तरह के जो project होते हों बहुत के फायती होते हैं और आपको यहाँ परने चा झाल